हेलो एब्रिवन कैसे आप सभी आप सभी को स्वागते स्टड़ी ओनलाइन विद केके में देखें आज की जो हमारी वीडियो में सेकंड डियर वाले स्टुएंट्स के लिए जो पॉलिटिकल साइंस आउनर से गिनुस कर रहे हैं आज हमारी बुक का नम है M.E.D.E. इसको भूम अंडली करन एबं परियावरन भी बोलते हैं आज मैं आपको जो चैप्टर कराने वाली है इंप्पॉर्टिट चैप्टर में से ही हैं आप सभी को पताएगा मैं इंप्पॉर्टिट चैप्टर करा रही हो तो आज जो हम चैप बनते हैं एक कोशन हमीजा पूछा जाता है तो चलिए आज का चैप्टर को में स्टार्ट करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करना और अभी तक मैंने जित्ते भी इंपॉर्टेट कोशन कराए हैं और जो 2018-19 जून सॉल्ट कोशन वेपर काया है वह सब आप जरूर करके जाना क्योंकि दिसंबर वाले स्टूर्ट है जिनों का फेरवरी में एक्जाम होगा तो सेम ही सब कोशन आते हैं कोई डिफरेंट नहीं होते हैं उसी बुक में से बनते हैं तो जित्ते ही मैंने अभी तक इंपॉ लोगों तक गुणवक्ता होते हैं वह जादा होने लगे हैं कि लोगों की मांग जादा बढ़ रही है और आप से भी को पता होगा कि नीतियां जैसे कि वेपार की नीतियों पहले से बदल चुकि जब भूमर्ण ने करना है उसके आने के बाद से बहुत कुछ चेंज हुआ तो इसी परकार से क्या हुआ कि जो यह माने जाता था पहले कि जो वेपार है और जो परियावरण वो एक दूश्रे के विरोधी है मतलब एक साथ नहीं चल सकते परियावरण और वेपार एक साथ चल सकते अगर हम सब चीजों को ध्यान देतों तो इसमें हम यहीं पढ़ें कि रभी हें को कि है चुलों हुआ ऑर यह चुल जैसा होता है और जो यह पार ह को दुश्रकार मतलब है विपार होता है तो तकनिकी होती है जो भी परियोग करते हैं चीजों का यह दिर्द कालिन होता है यह नहीं तत्काल नहीं होता है यह लंबे समय तक के लिए होता है और परियावरण को देखके ही यह सब बनाया जाता है और जो हरित वेपार होता है उसको जो प्रोजेक्ट का उदेशे क्या होता है कि दिर्द का आपका आर्थिक विकात भी सही से हो और परियावर्ण भी सही से रहे तो इस वेस्ट मेटीरियल को फैक नहीं देती है वो उसका पूल उपयोग करती है आपको पता है यह प्रदूशन क्यों फैलता है क्योंकि कोई भी कमपनिया है अगर कोई चीज बनाती है तो इसका परियावर्ण को नुकसान पहुचाएं तो इसमें होते हैं अब इसमें बतार है कि पहले आपने देखा होगा कि जो भी वेपार कर रहा है जो बड़ी-बड़ी कमपनिया है वो अपने फाइदे के लिए परियावर्ण को दुर प्योग करती है फिर उसका नुकसान करती है परियावर्ण को किस परकार से जैसे कि आपने नाइनटी-एटी-फोर में भारत के जो बोपाल शहर है बोपाल शहर में जो मिथाइल साइनेट का जो किस्ता है वो आपको पता ही और जो अगेज लिकेज हुआ था बहुत सारे आसपास के जो उसकी इलाके थे वहां पे लोगों को सांस लेने में प्रॉब्रम हो रही थी एसे पेरू में सन 2000 में आपने किस्ता सुना होगा और इसी परकार से इटली में मिथेल गेस का या आग लगना और यह सब देखा होगा तो इसमें वही सब चीज़े बता रहे हैं कि यह जो चीज़े हैं यह लोग अपने फाइदे के लिए परियावरण को नुक्सान हो जात हैं कि यह सब चीज़े नहीं होने चीज़ें परियावरण को नुक्सान नहीं पोशने चीज़ें तो इसके लिए बहुत कदम भी उठाए गए तो इसी परकार से अंतरास्टे सब पर जो वनीजय काक्ष होता है फिर उद्योग्यों होते जो परियावरण के रक्षा के दे भी जा रहे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं खाद अद्वा फादन उत पन करने वाले शोचाल से लेकर हरी अस्थापते तक तो हम नैक्स पॉइंट बढ़ें कि इसमीं बस ही बताया गया था था कि हरी फुमीकश्छ की पार के लिए परियावरणी चुनोटी हम इसमें करते हैं इसके लिए की चुनवत्या क्या क्या थी हैं कि वेपार अगर आपको लमबा घर दिर्द कालीन वेफार करना को दिया कर सकते हैं अगर अपनर कर सकते अगर हम ऐसा नहीं करेंगे क्या होगा की गरे भी बढ़े की और चेंट how वो भड़ेगी और दुखी भी होगा मानव क्योंकि अगर परियावरण में कोई चीज प्लाप्रम आती है तो क्या होता है परियावरण से इंसान जो मनुष्य है उसी को ही नुकसान उठाना पड़ते हैं अगर परियावरण में परदूशन फैलेगा तो इंसान ही बिमार होने लग जाती है जादा अस्पतालों में भीड होने लग जाती है बहुत साई ऐसी चीज़ें देख देखी जाती है परियावरण को नुकसान होते हैं तो मनुष्य जो है उसको जादा नुकसान उठाना पड़ता है तो इसलिए अगर अपना विपार करें तो हैं क acompa लेके ही चलता है साथ में जिस्से की आरथिक विकास भी होता है वो वैश्वी कर रहे हैं वह लिएब त्योग अच्छे भड़े और नई-्ए खोज हो और हम परिया वोन को धियान में रखके सारे विपार को कर सके पर इसमें अगे बताय जा रहे हैं कि परिया वर्ण के चिंता है वह हमीर देशों को करने सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करने विकास के यह था इसे हैं कि अगर आपको विकास की नीतिया बनाएंगे तो विकसित में जो गल्ते हैं हैँ उभर से उभर सके लिक हुखे- अच्छा परियावरंड करoya को छपosctime जब हम परियावर्ण की नीतियां अच्छे बनेंगे अपने विपार की नीतियां अच्छे बनेंगे अपने विकास की नीतियां अच्छे बनेंगे जो परियावर्ण की मित्रिपोन हो या फिर फ्रेंडली हो और देखें जो विकासल देश है उनको जो परियावर्ण की समस्य या इससे बहुत जादा उनको सामना करना पड़ रहा है तो वह चाहते हैं वह इस परकार बोलते हैं अगर परियावरण की समस्या का समाधान करना है तो अंतराश्य जो कॉर्परिशन होते हैं वह यह समस्या का समाधान कर सकते हैं और फिर आगे बोला जाते हैं अगर कोई भी समस्य का सामना नहीं कर सकते सब को मिलके करना पड़ेगा तब यह समस्या खतम होगी जो परियावरण से लेटर समस्या है जो परदूशन इतना फैल रहा है या फिर आप देख सकते वायू परदूशन जल परदूशन और इतना जो कच्रा हुए जो भंडार है गारबेश का य नेक्स्ट हमारा पॉइंट है परियावरण के डिश्टी से द्रह्मनी प्रद्योगी को की विशेष्टा इसको हम एस्टी बी बोलते हैं और यह कोशन आपका जून में भी आया था कि धमनी प्रदूशन या ध्वनी प्रद्योगी के बारे में बताई तो इसको यह द्यान स सकते हैं तो इसलिए अब तक करवाई मैंने वीडियो बनाई हैं आपके लिए वह सब आपको देखना जरूरी है तो चलिए इसको देखते हैं और मचाने की बचाने की बोच स्रंपता होती है और की दिख सकती किस विकास मानव और परियावरन के बीच के रिष्टे को जोड़ती है और जो मानव कारे करता है और जो संसाधन है उनको भी जोड़ती है तो अच्छी कोई तकनीक होती वह परियावरण को कम करती है तो देखे जो तो ए कैसी तकनीक वह बोल सकते तीन चीजों जोड़ती है एक विकास को एक मानव को तो यह तीनों की कडियों को जोड़ेगी तो परियावरण में जो ब्रदूशन फैल रहा उसको भी कम करेगी और विकास जोए तो अच्छी तकनीक में बस यह होता है कि वेस्ट माटीरियल ह कोई भी तो उसको अच्छे से रखा जाए मतलब कि उसका पूर्ण उपयोग क्या जाए क्योंकि वेस्ट माटीरियल से ही परदूशन फैलता है और देखे इसमें बताइक है जो एस टी है वो एक ऐसी तकनीक है जो परियावण को कमदूशित करती है और इक जो एजेंडा था उसमें भी बोला गया था कि इसका जो सिस्टम है बहुत अच्छे तरीके से मतलब करती है इसके जो विदी हैं सेवाएं उपकरण वह बहुत अच्छे हैं और इसी के मद्ध्य हम से क्या होता है कि विकास सई ठंक से होता परियावण को भी किसी परकार सा कोई नुकसान नही मतलब करते हैं तुह ठाइन को अगर वार्प यी बहुत ज़्यादा नियम कानून नहीं से के और अपने महल आतने बदलते हैं समझतर अब ऑपर की तरफ क्या और इसमें बताया जा रहा है कि कोई भी प्रद्योगी कि या कोई भी उद्योग अगर कुछ काम करते हैं तो आम इंसान को ध्यान में रखके ही काम करें क्योंकि हर इंसान रोज अपने जरुतों के लिए महनत करता हैं और फिर महनत करके अपनी कमाई मतब के अपना पेड़ भ प्रभाव डालती हैं। जब कोई विपार बनता है तो उस पे बहुत साथ बात असर डालती है। तो इसी परकार से, एगर आज चे में कोई विपार या तकनीक्षा बन रही हैं, तो उस पर चिंता करने वाली ये बात होती है कि वे परियावन की इस्तिती पे क्या प्रभाव डालेगी और इसे भी पता चलते हैं कि परियावन की इस्तिती क्या चल रही है वहां तो इसके जो परभावव हुआ हम पढ़ते हैं पहला है प्रद्योगी की हस्तांत्रन सहयोग तो इसमें क्या होते हैं कि जो भी परदेशिक कंपनिया होती हैं उनके नाम भी लिख रखा है जैसके UNDP, USCDTAD तो ये जो भी कंपनिया है ये उत्पाधन के विपार में आने वाले जो भी इसाने सरकार हो गी तो जो भी अगर इस्थाने सरकार है उसको जो भी आपकी गैर सरकारी संगठन होते हैं फिर जो अलग से संगठन हैं वो उसको पूरी जानकारी देते हैं कि हम किस प्रकार से वेपार कर रहे हैं कैसा कर रहे हैं जिससे क्या होता है कि इस्थाने सरकार जो होती है वो रोजगार और जो विक्सित देश वह ऐसे विज्ञानिक चीजों में निवेश करते हैं यह ऐसी चीजों की टेकनोलोजी की वह करते हैं अविश्कार जिससे कि फिर विकासिल देश है उनको भी वह की जा सके और उनकी जो मुसीबित थोड़ी कम हो नेक्स नियम इतता स्वेचक भागिदारी इसमें यह होता है कि जो संगठन एक तो स्वेचक रूप से होता हैं खीकर और एक सिस्टम एक नियम के सिस्टम से पूरा प्राइब करते हैं और इसकी शम्ता उसी से हम पता लगा सक उसे सहकं इंपर की सहती है सभी और इसलग को फायदा भी मिलता है कोई वी कारी हो रहा है तो इसका पौलंग करनके नियम को पाराइब को बढ़ाते हैं और जो परियावरंड पे बुरा असर पड़ा उसको भी नापत है कि उसमें देखेंगे कि परियावरंड के मानक जो उसके फ्रेंडली होने चींग तो और उनकी उत्पादन शब्ता को भी बढ़ाएंगे कि परियावरंड को कोई नुकसान ना पोचे और ये भी पता लगाते कि उत्पादन की गुणवक्ता के लिए ISO 9000 कहा गया जो कि विश्व मानक माना हुआ है कि देखें हर एक मानक होता है एक स्टेंडर होते कि हाँ इससे जादा परियावरंड को कोई नुकसान है तो इसका होता है कि परियावरंड दूशित है तो एक स्टेंडर है जो ISO 9000 कहा गया और यह बोलते हैं कि इस से अगे स्टेंडर मान दिया एक मानक मान लिया है परियावरंड को लेके और यह संबेलन हुआ तो उसमें यह सब चीजे की गई थी और जो आई एस सो है वो जो आई सो 9000 है वो गुणवक्ता प्रबंद को देखता है कि कैसी गुणवक्ता है क किसी बी चीजक में प्रबंद क्राव देखते हैं झोगा देखते हैं ये यह सिम टारिक उसका परणाम क्या है उसका नव हजार। तो इसलिए, मुझे ओश्रकार सुम्म पूरा की नियमता है, परंतो इस टाकार की नियमता है, यहां पर सरकार की नियमता नहीं है। आयसो जो है वो पूर्ण रूप से परियावरंड को सुरक्षा के उपर नहीं खड़ा उतर पारा क्योंकि देखें खाली वो सिस्टम को देख रहे कि कारे किस परकार से हो रहे परन्तु कारे का परिणाम गल्थ भी तो हो सकता है तो वो उसको नहीं देखता है तो इसलिए असर दालती है उसको देखता है ये नेक्स्ट पॉइंट विपार चलाने के चुनौतियां आती है आज की टेमप्य क्या है कि विपार को चलाने के लिए सबसे बड़ी चुनौतिया आती है कि परियावरंड के साथ मैत्रपुर्ण संब्ध होने चाहिए ना और जो उसके चाहिए और जो परियावरण के महत्री के मापड़न है और जो मानवों का मिलना है यह सब सबसे बड़ी चुनौती है इनके लिए और हर एक देश क्या करता है अपने नियम कानून को लागू करने के लिए अलग से सिस्टम बनाता है और देखिए 1990 में इक विपार जो अधिकार पत्र होता है वो त्यार किया थो बहुत सारे सिद्धानतों की बात की गई तरह उसे द्धानत हम पढ़ते हैं पहले कार्पुरेट प्रात्मिक्ता तो देखिए कि दिर्दिकालिन विकास के ओपर धिया जा रहा है और इसमें कार्पुरेट को सबसे नटे रखा जा रहा है क्योंकि परियावरण के साथ अच्छा इसका तालमयल है घा सकता है और लिए इसने समझत प्रबंध इसमिन की होते हैं जो थे प्रबंध होते हैं उनूं को देखते हैं जैसे प्रिशाशन और अनुसेंदान विकास और आर्थिक प्रबंदी एंगे लिए करमचारी को करमचारी की शिक्षा नहीं करते हैं, पूर आकलन में क्या होते हैं कि इसमें जो भी काम हो जाता है उसका फिर देखते हैं कि परियावरण पे क्या आसर पड़ेगा तो उसका पूर आकलन करते हैं कि काम पूरा होने के बाद उसका आसर देखते हैं कि परियावरण पे किस परकार से पड़ेगा सब्सक्वार करें और पर्योप करें तो पहर टोटार और फैक करें जैसे सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब लुग जिल का। तो यूज करें ऐसे ना कि इदर उदर कहीं पे भी रोड पे फैक दे तो यह है ग्राक सला फिर है सुविधाय और कार्यें देखें सुविधाय और कार्यें पर कहें कि कोई बी उड़ जा जो होती हो जो समान होता है उसका सही से पहले तो यूज करना चाहिए कि उसकी जित्ति एक डिस्ट्रिकोंड बहुत जरूरी है ठेकेदारों और पूर्ति करता हों जो भी ठेकेदारों पूर्ति करता है उसको परियाफ़न के साथ मैत्य पूर्ण तरीकों से अपने काम को भढ़ाना चाहिए फिर किसी बीजिश का परियोग करना चाहिए फिर आपातकालिन तेया ठीश का देखिए उसके आसपार के तरिए जुट अब इसके आसपास के जो घर है कोई भी परकारिया नहीं अपनाए गई थी तब जब रिशाव वहा तोلا कित्ते लोग घायल हें कित्ते दैठ हो गी तो यह सब कि आपकाल की तैयारी दिस पहले से करना जाएं फेर आपका है अपने नीतियां के अनुसार ना छाहिए प्रड्योंगों के इसके अनुसार ना प्रियोंगे тогда परियावन की नीति इस परकार से बनाने चाहिए कि समाच के जो हर वर्ग है जैसे कि आपका शिक्षा केंद्र हो गया से है कारे विभाग हो गया नीजी विपार इस सबको फायदा हो ना कि किसी एक इंसान को फायदा हो कि ऐसा महौल होना चाहिए अनुपालन और रिपोर्टिंग उधारता यह परियावरन के और रिपोर्टिंग हो सके देखे है नहीं हमारे पॉइंट सारे कितम होंगे अब हैं कि हरित उब भोकताओ तो इसमें को बढ़ावा देता है जो परियावर्ण का विकास कर सके मतलब कि आज हर एक देश में हरित भूकतावात को अपनाया जा रहा है जिससे कि परियावर्ण को किसी परकार कर नुकसान ना है और जो गराहक होते हैं वह भी बहुत जागुरु के परियावर्ण को कि लिए क्या परियावर्ण के साथ adventures क कैमिकल का परियों कम से कम कर सके और शुgeneration को बनाती है रिखी परियावर्ण को करें इसी कंपनिया अब नेक्स नमारा पॉइंट प्रभाव मुल्यकान और यह भी इंपोर्टेट है आपका एक्जाम में आता हैं 1970 में परियावन की परभाव मुल्यकान की तरीके विक्सित किये गए जो परियावन की परभाव उन्हों को बताता है और जो नकारात्मक अक्सर होते हैं उसको घटाता है और जो सकारात्मक अक्सर होते हैं अफसर उनको बढ़ाता है मतलब कि यह ऐसा मुल्यकान होता है कि इसमें कि परियावरंड के उपर जो खराब परभाव पढ़े हैं उसको बताता है कि परियावरंड के उपर क्या परभाव पढ़ सकते हैं तो इसमें क्या होता है उसके मुल्यकान में कि जो नकारात्में परभाव होते हैं उसको घटाता जो परियावरण के उपर न परभाव को बढ़ रहा है और देखें जो भी परियावरण के पर inh देख अब द आती रहते हैं हम्हें अबित्या परियावरण का प्रभाव है और उसके जो मुल्यकान वह विभिन दौरा किया जाता है, बहुत सारे आसे चीजे हैं, जो परमुक कदम हैं, वह इस परकार से हैं, पहला है कि जो परियावरण के खत्रे उसको पहचानना, जो परियावरण के बुरे असर हैं, उसके चतामने देना, आर्थिक निती में सुध में पहार लाना पुंजी के शमता को पहचानना और परियावरण के लिए जागरुकता और उनके जिम्मेदारी कॉर्परेट भागी-दारी तरीके से लिभाना इसमें देखा जाता है चैसे परिया बुरे असर पड़ेंगे क्या आर्थिक सुधार हमें करना चाहिये कि उसके बड़ी भागिदारी माने जाती है और लोगों को जाग रुक किया जाता है कि परियावरण को नुक्सान ना पोचे उसके क्या-क्या बुरे परभा हो सकते हैं तो इसके परियावरण खाते में बस यह है कि इसमें बहुत से ऐसी तक्निक को अपनाया जाता है जो परियावरण और इसके 10 विचार हैं जो कहीं देशों में बहुत जादा सहारानी हैं इसने बस यह एक बुक छापी गई है परियावरण खाती के ऊपर और इसमें कुछ विचार दिये गए हैं जो बहुत अच्छे हैं कि हर एक देश अगर उसको अपनाएगा तो बहुत सारे मतलब की परिय हैं उसमें कुछ मतलब कि उन्होंने अपनाया नहीं है उन चीजों को तो यह वीडियो जो हमारी है यह जो चैप्टर ही है खतम होता है हमारा चैप्टर समाप्त हो गया तो देखिए इस्टूंट अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो लाइक शे सब्सक्राइब कीजि पढ़रंतु जो इस्टूंट जादा होंगे जिस कोर्स किया जिस बुक के तो वो मैं पहले बना दूंगी तो आपके कमेंट के उपर अकौरडिंग करता है कि किस पर जादा कमेंट आ रहा है तो वो में पहले आपको वीडियो प्रवाइड करा दूंगे तो चलिए हम मिलते नेक्स टूडो में धन्यवाद